हाव रूफीक्स सैमसंग गैलेक्सी ओन नेक्स्ट ऑटो रोटेट नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तो स्वागर अब सभी का तेकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो ही कैसे अपने डिवाइस में अपने मोबाइल को रोटेट करने के कुषिशिश कर रहे अगर दोस्तो ऐसको प्रॉबलेम है आपकी डिवाइस में तो आप दोस्तो इस वीडियो को आंग तक जरू तीखेगा मैं आप आपको इस्ते बैस्ते बिसका सॉलुशन बताऊंगा उसके बाद जाके दोस्तों आपका जो यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है फिक्स हो जाएगा ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करते ह हुए बैल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप उनलाइन पैसा कामा ना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फोलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए वीडियो शु अगर आपका ओतो रोटेट काम कर जाते हैं तो ठीक है अगर रिस्टार्ट करने के बाद भी दोस्तों अगर सेम प्रॉब्लम है तो आपको दोस्तों नेक्ट सॉलुशन करना होगा तो नेक्स सॉलुशन पर दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है तो आप दोस्तों आपन में जो जायरो होते हैं वो लोग हो जाते हैं ठीक है तो उसके वज़े से दोस्तों यहां पर प्रॉब्लम आते हैं तो आप अपने रिसेंट एप्स को ऑफ कर दीजिए ठीक है सारे के सारे रिसेंट एप क्लोस कीजिए क्लोस करने के बाद दोस्तों दुबारा से रिचेक करके देखे कि आपका problem सौफ्ट हो आए या नहीं हुआ है अगर सौल्फ हो जाता है तो ठीक है अगर उसके बाद भी दोस्तो प्रोब्लेम आ रहा है तो आप जाए दोस्तों आपने मोबाइल के सेटिंग पर स्क्रॉल डाउन करते हुए दोस्तों जाए जैनेरल मेनेज़्मेंट के ऑप्षिन पर एंडएंट रिसेट ऑप्षिन सेलेकर कीजिए और रिसेट ऑल सेटिंग पर जाके रिसेट सेटिंग पर क्लिक कीजिए अपना पैटरन यहाँ पर बढ़ दिजिए पैटरन पास्वोड जो भी आपने सेट किया हुआ है स्क्रीन लोग पे उसको एट करने के बाद सारे सेटिंग रिसेट हो जाएगा तो अभी दोस्तों आपको क्या करना है ऑन कीजिए अपना पोट्रेट मौड को यानि कि आटो रोटेट ऑन करने के बाद दोस्तों दुबारा से चेक करके देखे सौल्फ हो जागा आपका प्रwareM ठीक है बाइचे अगर दबारा से प्राव्ब्लेम आ जाते है तो सिंप्ली जाएये sopware Update में जाके sopware को अपडेट कर लिजे जैसी दोस्तों आपका sopware